Ramon Dino.
Oh, up, oh.
No way.
That's the upset of the upsets.
Classic Physique Champ, two-year winner, Wesley Vissers.
Wow.
Wow, even the crowd agrees.
Well, one thing's for sure.
दोस्तों आज वो चीज़ हो गई बॉडी बिल्डिंग में जो कि मैंने सोचा था कि इतनी जल्दी तो नहीं होगी। आज के दिन वेस्ली वाइजर ने हरा दिया ramon dino को। किसने सोचा था? ओलंपिया की बात है कि ओलंपिया में वेस्ली वाइजर आसपास भी नहीं आए थे रेमोन और सीबम के, लेकिन आज के दिन arnold में वेस्ली ने हरा दिया रेमोन को। आज दोस्तों हम लोग पूरी बात करेंगे क्या हुआ था प्री जजिंग और पूरा फाइनल का रिजल्ट मैं लेकर आ चुका हूँ। साथ ही में हम लोग ओपन बॉडी बिल्डिंग के arnold classic के प्री जजिंग के बारे में भी बात करने वाले हैं। तो फिर देर किस बात का, इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो यार मैं कहना चाहूँगा कि arnold वालों को तो मैं एक बड़ा सल्यूट देना चाहूँगा कि उन्होंने इस बारी की लाइव स्ट्रीम जो है फ्री में रखी थी और बाकी लोगों को भी वैसे कुछ सीखना चाहिए इनसे। बहुत अच्छा लगा, बिग सल्यूट टू arnold वालों ने जो लाइव स्ट्रीम को फ्री रखा है। बात दोस्तों हम लोग करते हैं रिजल्ट के बारे में। classic physique का दोस्तों रिजल्ट जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आज सुबह आ जाएगा, तो वो रिजल्ट हमारे सामने आ चुका है। यहाँ पर दोस्तों सिक्स प्लेसिंग आती है डेमियन पैट्रिक की, फिफ्थ प्लेसिंग पर आते हैं माइकल डबोल, फोर्थ पर आते हैं breon ansley, third Urs Kalecinski, second पर आते हैं ramon dino और फर्स्ट पर आते हैं वेस्ली वाइजर। अभी ये वाली चीज़ क्लियर हो गई थी हमारे सामने कि प्री जजिंग के दौरान जो फर्स्ट कॉल आउट के अंदर जो बॉडी बिल्डर्स आए थे वो थे उर्स, वेस्ली, रेमोन और breon ansley, और जो बीच में बॉडी बिल्डर्स थे वो थे रेमोन और वेस्ली वाइजर। तो इन दोनों के बीच में ही टक्कर का मुकाबला लग रहा था। प्री जजिंग के बाद ये वाली चीज़ क्लियर हो गई थी। बट ऐसा क्या हो गया कि ramon dino Wesley वाइजर से हार गए। आई I mean mean, ये कंटेंडर थे जीतने के लिए ओलंपिया के लिए, इन्होंने सीबम को चैलेंज करा था, लेकिन arnold के अंदर ऐसा क्या हो गया, ऐसा क्या हो गया कि वो वेस्ली वाइजर से हार गए इस वाले शो के अंदर। बात दोस्तों करते हैं हम लोग फिजिक के बारे में, और यहाँ पर दोस्तों रेमोन की फिजिक मुझे ऐसा पता नहीं क्यों लग रहा था कि वो पहले से स्मॉल आया है। उनका साइज इतना ज़्यादा ओवर ओवर पावर जो होता है नहीं कर रहा था स्टेज पर, ज़्यादा फुलनेस नहीं लग रही थी उनकी फिजिक पे। वहीं पर अगर आप दूसरे उनको बॉडी बिल्डर से कंपेयर करोगे जो कि थे वेस्ली वाइजर, वहीं पे बहुत ही बढ़िया स्टेज प्रेजेंस उनका नजर आ रहा था। लंबे वो हैं बॉडी बिल्डर, साथ ही में उनकी फुलनेस, विथ और जो एक स्टेज प्रेजेंस होती है ना यार, वो वेस्ली की नजर आ रही थी स्टेज पर। रेमोन के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे ramon dino जो है, मुझे इतने मतलब उनका वर्स्ट वर्जन तो नहीं था यार, ऐसा तो नहीं था कि वो ऑफ आए थे स्टेज पर, he was conditioned, आप उनकी कंडीशनिंग देख सकते हो। लेकिन पता नहीं क्यों अगर आप क्वाड्स में भी अगर आप लोग देखोगे, you can see कि वेस्ली जो है ज़्यादा डोमिनेट कर रहे हैं क्वाड्स में, ज़्यादा बड़े लग रहे हैं उनके क्वाड्स, ज़्यादा डीप सेपरेशन है क्वाड्स में। उसी के साथ अगर आप लोग बाकी सारे पोजेस भी कंपेयर करते हो, लाइक the back pose, वहां पर भी वेस्ली ने पूरी टक्कर दी है रेमोन को और अच्छा साइज उनका नजर आ रहा था स्टेज पर। वेस्ट के बारे में बात करो तो हाँ, रेमोन की वेस्ट ज़्यादा छोटी है, बट ये वहीं पर वेस्ली की बात करो तो उनका स्ट्रक्चर जो है बहुत ही ज़्यादा ओल्ड स्कूल वाइब्स देता है बॉडी बिल्डर की। जैसे arnold ने कहा था जब उनका इंटरव्यू लिया था arnold ने वेस्ली वाइजर का, जब वो जीत गए थे, तो उन्होंने कहा था कि उनकी फिजिक उनको लू फेरिग्नो जैसी लगती है, एकदम बड़े से, और उनकी जो पूरी मसल बेलीज अटैच होती है उनकी बॉडी पे, उनका जो स्ट्रक्चर आता है that is like an old school body builder. तो यहाँ पर दोस्तों वेस्ली जो है डेफिनेटली प्री जजिंग के अंदर जो है अच्छे ज़्यादा बेटर लग रहे थे। और एक और चीज़ मैंने नोटिस करी है, जो लाइटिंग थी प्री जजिंग की वो थोड़ी डिफरेंट थी when compare to the finals. आपको वीडियो के अंदर जो है कंपैरिजन में देखने को मिल जाएगा। साथ ही में दोस्तों हम लोग बाकी सारे बॉडी बिल्डर्स के बारे में भी बात करेंगे, लाइक उर्स और ब्रियन। ब्रियन दोस्तों मेरे को बैक के मामले में मुझे ब्रियन बहुत ही बढ़िया लग रहे थे। You know कि मेरे को ब्रियन की बैक बहुत बढ़िया लगती है। फर्स्ट कॉल आउट में उनको देखा जा सकता है और वो फोर्थ प्लेसिंग लेकर आते हैं। वहीं पर दोस्तों उर्स के बारे में बात करी जाए तो उर्स यहाँ पर अच्छी कंडीशन लेकर आए थे और उनको बेस्ट पोजर का भी अवार्ड मिलता है। जी दोस्तों, उनको बेस्ट पोजर का अवार्ड मिलता है आर्नोल्ड की तरफ से। और फिजिक उनकी भी अच्छी थी यार, बट वही बात है कि जब उनको कंपेयर करा जाएगा ramon के साथ, ramon और उर्स का कंपैरिजन होगा तो ramon डेफिनेटली सुपीरियर है। बट जब एक स्टेज प्रेजेंस वाला बॉडी बिल्डर आए वेस्ली वाइजर जैसा और एक बहुत ही बढ़िया शेप के साथ आए तो फिर बात अलग हो जाती है। और मुझे बहुत ही खुशी हो रही है बताते हुए कि वेस्ली ने जो है एक उनको एक अच्छा मोमेंट मिला स्टेज पर, उनको जीत हासिल हुई है। और ये क्या मतलब होता है इस चीज़ का, एक ओलंपिया के अंदर वो एक बढ़िया मोमेंटम लेकर जाएंगे। और दोस्तों अभी से कंपैरिजन होना शुरू हो चुके हैं, cbum वर्सेस वेस्ली वाइजर, दोनों ही जो है लंबे बॉडी बिल्डर है, दोनों का ही स्टेज प्रेजेंस बहुत ही बढ़िया और डोमिनेटिंग सा लगता है। तो बहुत से लोग ऐसा भी कह रहे हैं कि जो ramon dino नहीं कर पाए सीबम के साथ, उनको स्टेज पर वो साइज के मामले में टक्कर नहीं दे पाए, वो वेस्ली कर पाएंगे इस बारी ओलंपिया में। तो ये बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है कि वो एक ओलंपिया के अंदर एक, एक बढ़िया मोमेंटम लेकर जाएंगे वेस्ली वाइजर। और मुझे बहुत ही खुशी हो रही है बताते हुए दोस्तों कि वो जीत चुके हैं। और दोस्तों ये था कुछ रिजल्ट classic physique का। रिजल्ट के अंदर मुझे कोई भी दिक्कत नहीं लगी है, बट हाँ एक और चीज़ मैंने नोटिस करी है कि ramon dino जो है वो खुश नहीं लग रहे थे। वहाँ पर अगर आप उनका रिएक्शन देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा उदास लग रहे थे और उनको बिलीव नहीं हो रहा था, ऐसा लग रहा था उनको। और बहुत सारे लोग इंस्टाग्राम पे भी जो है वो बातें करना शुरू हो गए कि ramon dino ओवर कॉन्फिडेंट हो गए थे, उन्होंने सिर्फ छः हफ्तों की प्रेप करी when compare to दो महीनों की जो वो प्रेप करते हैं किसी भी शो के लिए। तो क्या चीज़ें थी, क्या प्रॉब्लम आ गई थी, आगे जाके ये सारी बातें खुलेंगी कि क्या गड़बड़ हो गई थी ramon dino के साथ। बाकी दोस्तों आप लोग बताओ, क्या आप लोग रिजल्ट के साथ सेटिस्फाइड हो या फिर नहीं हो? आप लोग अपने थॉट्स बताओ कि क्या वेस्ली वाइजर डिजर्व करते थे ramon dino को बीट करना। बाकी दोस्तों हमारे सामने रिजल्ट तो आ ही चुका है और ये था classic physique का रिजल्ट। अब हम लोग सीधा बात करते हैं प्री जजिंग के बारे में ओपन बॉडी बिल्डिंग की। और जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बहुत टाइम से ये वाली जो है चर्चा चल रही थी कि हादी और सैमसन का ही फर्स्ट और सेकंड के लिए मुकाबला होगा, तो वही वाली चीज़ इस कॉन्टेस्ट के अंदर हमको देखने को मिली थी। इन दोनों के बीच में ही जो है वो फर्स्ट और सेकंड का कंपैरिजन होने वाला है और इन दोनों के बीच में ही जो है विजेता को सिलेक्ट करा जाएगा। और दाद देनी पड़ेगी इन दोनों ही कंपेटिटर्स के लिए कि इन दोनों को ही जो है तीन बार इनका कंपैरिजन हुआ, तीन राउंड्स हुए थे इन दोनों के बीच में जब जब इन दोनों ही बॉडी बिल्डर्स को वन ऑन वन एक दूसरे के साथ कंपेयर करवाया गया था। खैर उससे पहले मैं बात करना चाहूंगा फर्स्ट कॉल आउट के बारे में। और फर्स्ट कॉल आउट के अंदर दोस्तों आते हैं बॉडी बिल्डर्स जिनका नाम है Rafael Brandao, James Hollingshead, John Del Rosa, Antoine Vaillant, Samson Dauda और hadi choopan. तो कुल मिलाकर इन छह बॉडी बिल्डर्स के बीच में जो है वो पूरा कंपैरिजन हुआ था फर्स्ट कॉल आउट का। और फर्स्ट कॉल आउट के बाद दोस्तों होती है सेकंड कॉल आउट और यहाँ पर दोस्तों आते हैं Mohamed Shaban, Justin Rodriguez, Akim Williams और horse MD Marcelo D Angeles. और सबसे पहले दोस्तों मैं कहना चाहूँगा कि जो कि वर्स्ट डिसअपॉइंटमेंट लगी इस आर्नोल्ड क्लासिक की, वो था हॉर्स एमडी का। हॉर्स एमडी से बहुत अच्छी उम्मीदें लग रही थी, उनकी अपडेट्स में वो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक लग रहे थे, लेकिन स्टेज पर आने के बाद फिजिक कुछ अलग ही तरीके से नज़र आ रही थी उनकी। वो क्रिस्पीनेस नहीं रही थी उनकी फिजिक के अंदर, काफ़ी ऑफ लग रहे थे वो स्टेज पर। शेप उनकी डिस्टॉर्टेड से उनकी फिजिक जो है नज़र आ रही थी। वेस्ट भी उनकी पहले से बड़ी हो चुकी है, क्लासिक से ओपन में स्विच करने के बाद वेस्ट में भी जो है चेंज उनका आया है और ये चीज़ें स्टेज पर भी नोटिस होती हैं। सेकंड कॉल आउट के अंदर ये सारे चार बॉडी बिल्डर्स आते हैं। अभी दोस्तों हम लोग सीधा बात करते हैं जो मेन मुकाबला होने वाला है सैमसन और हादी के बीच में। यहाँ पर कौन सा बॉडी बिल्डर जो है वो एक दूसरे को कौन सा बॉडी बिल्डर बीट कर रहा है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों Samson versus Hadi, mass versus conditioning, structure versus conditioning. हालांकि मैं कहूँगा कि दोनों ही बहुत ही मस्कुलर बॉडी बिल्डर्स हैं। हादी मैं कहूँगा कि ज़्यादा वाइड लगते हैं मुझे और सैमसन डेफिनेटली ज़्यादा स्टेज प्रेजेंस वाले बॉडी बिल्डर हैं और ज़्यादा ज़्यादा मैसिव लगते हैं स्टेज पे। पर हादी भी कम नहीं लगते हैं, हादी भी काफ़ी विथ वाले बॉडी बिल्डर मुझे लगते हैं। कंपैरिजन के बारे में बात करी जाए दोस्तों तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि हादी जो हैं डेफिनेटली फ्रंट वाली साइड से ज़्यादा कंडीशन नजर आ रहे थे when compare to Samson. Even अगर बैक के बारे में भी बात करी जाए तो सैमसन अभी भी वो अपने ग्लूट्स और हैमस्ट्रिंग के अंदर डिटेल्स लैक करते हैं, जो कि हादी काफ़ी हद तक शो करते हैं स्टेज पर। हादी जो है ज़्यादा विथ शो कर रहे थे बैक लैट स्प्रेड में, वहीं पर जो सैमसन है ज़्यादा बढ़िया स्ट्रक्चर अपना शो कर रहे थे। वही वाली चीज़ आ जाती है दोस्तों, तीन राउंड्स कराए हैं जजेस ने, बहुत ही मुश्किल हो रहा था उनके लिए कंपेयर करना इन दोनों ही बॉडी बिल्डर्स को। हो सकता है एक या दो पॉइंट्स का डिफरेंस हो, कुछ भी हो सकता है, I don't know. Olympia की बात होती तो मैं कह सकता था कि हाँ हादी के पास एडवांटेज होता, लेकिन आर्नोल्ड वाले जो हैं वो स्ट्रक्चर को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं और अगर वो लोग स्ट्रक्चर को ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं तो फिर आपके सामने फिर वो लोग सैमसन को भी जिता सकते हैं। लेकिन अगर वो कंडीशन को प्रायोरिटी देते हैं तो फिर यहाँ पर हादी जीत सकते हैं। फ्रंट वाली साइड से उनकी चेस्ट पर ज़्यादा अच्छे स्ट्राइशंस नज़र आ रहे हैं, ज़्यादा अच्छी डिटेल्स उनकी पूरी बॉडी पे जो है नज़र आ रही है। अगर उनकी सेराटिस मसल हो गई, ओब्लिक्स, उनकी एब्स ज़्यादा जो है डायल्ड इन है when compare to Samson Dauda. दोस्तों कुछ भी हो सकता है यार, जैसे कहते हैं ना इंग्लिश में फ्रेज है, कहावत है, एप्पल्स एंड ऑरेंजेस वाला कंपैरिजन है। अगर स्ट्रक्चर पसंद आता है जजेस को तो फिर सैमसन विनर है, कंडीशनिंग पसंद आती है तो फिर हादी विनर है। अगर मैं अपने बारे में बात करूँ तो भाई मैं कंडीशन को हमेशा से ज़्यादा प्रेफरेंस देता हूँ, तो मेरे हिसाब से हादी को जीतना चाहिए है। That is just my opinion, but pre judging है और अभी कल का दिन भी बाकी है फाइनल्स का, तो कुछ भी हो सकता है। और पोजिंग राउंड भी काउंट होता है आर्नोल्ड क्लासिक के अंदर, तो पोजिंग के मामले में सैमसन I know कि ज़्यादा बढ़िया पोजिंग करते हैं वो। तो क्या लगता है दोस्तों कि सैमसन की पोजिंग और उनका एक ज़्यादा बढ़िया स्ट्रक्चर उनको जिता सकता है आर्नोल्ड क्लासिक, या फिर हादी कंडीशन ही काफ़ी है और उनकी विथ काफ़ी है ये वाला आर्नोल्ड क्लासिक जिताने के लिए उनको? बहुत ही क्लोज सा मुकाबला है, तभी तो यार तीन राउंड्स कराए हैं जजेस ने, तीन राउंड्स इनके कराए हैं, मतलब वन ऑन वन इनको कंपेयर करवाया गया। तो यहाँ पे दोस्तों फर्स्ट और सेकंड तो हमारे सैमसन और हादी होने वाले हैं, इन दोनों के बीच में कोई भी जीत सकता है। अभी हम लोग थर्ड प्लेसिंग के बारे में बात करते हैं और जिसके लिए कॉल आउट करवाते हैं जजेस, और उस कॉल आउट के अंदर इन दोनों को एक्सक्लूड कर दिया जाता है, हादी और सैमसन को नहीं बुलाया जाता। और यहाँ पर दोस्तों देखे जाते हैं जेम्स हॉलिंगसेड, एंटोन वैलिएंट बीच में होते हैं, राफेल ब्रांडो, अकीम विलियम्स और साथ ही में जॉन डेलेरोसा।
मैं एक चीज़ ज़रूर कहना चाहूँगा कि जॉन डेलारोसा की जो कंडीशनिंग आ रही थी, हालांकि ज़्यादा वो बड़े नहीं लगते हैं स्टेज पर, लेकिन उनकी कंडीशनिंग बहुत ही क्रिस्पी आ रही थी और वो हादी को भी बढ़िया चैलेंज दे रहे थे कंडीशनिंग के मामले में, which is a big thing. और यहाँ पे दोस्तों बीच में उन्होंने राफेल को रखा है, तो डेफिनेटली राफेल पर ही निगाहें जाती हैं कि वो थर्ड प्लेसिंग लेकर आ सकते हैं। बाकी एंटवान वैलिएंट मुझे बहुत ही बढ़िया लग रहे थे, उनका शायद आर्नोल्ड क्लासिक का डेब्यू भी था। अकीम विलियम्स भी अच्छे नजर आ रहे थे। यहाँ पर जस्टिन रॉड्रिगस नहीं देखे जाते और ना हॉर्स एमडी देखे जाते हैं, तो मुझे देखकर लग रहा है कि इन दोनों को ही जो है लास्ट प्लेसिंग्स का वो दिया जाएगा, उनको लास्ट प्लेसिंग्स दी जाएगी। लेकिन थर्ड प्लेसिंग दोस्तों देखकर लग रहा है कि राफेल को मिल सकती है। ये था दोस्तों प्री जजिंग। बाकी आप लोगों के मैं थॉट्स जानना चाहूँगा कि आपको क्या लगता है कि कौन जीत सकता है आर्नोल्ड क्लासिक और तीन लाख डॉलर्स का इनाम कौन लेकर जाएगा कल के दिन। बाकी दोस्तों मैं आप लोगों के थॉट्स तो जानना ही चाहूँगा और थर्ड प्लेसिंग के बारे में भी ज़रूर बताना। और ये था दोस्तों Arnold Classic, hats off to Arnold Classic वालों ने जो लाइव स्ट्रीम इस बारी फ्री करके हमको दिखाई है। और बस यही है दोस्तों, मिलता हूँ आपको मैं बहुत ही जल्द फाइनल्स की वीडियो के साथ जो कि कल आएगी। और तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Till then take care and bye.